हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Educational kranti में। दोस्तों यहाँ पर नई vacancy निकाली गई है जो कि मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के अंदर है और मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के अंतर्गत जो vacancy निकाली गई है दोस्तों उसमें लगभग लगभग यहाँ पर 550 पोस्टों पर वैकेंसियाँ हैं। 550 प्लस यहाँ पर पोस्ट है और इन सभी वैकेंसियों में जो ज्वाइनिंग रहने वाली है वो दोस्तों आपकी सबसे पहले तो दोस्तों जो आपके खंडपीठ है हाई कोर्ट के साथ साथ दोस्तों जो हाई कोर्ट का सेंटर है जबलपुर, इन तीनों में तो रहेगी। इसके साथ साथ दोस्तों आपकी यहाँ पर ज्वाइनिंग आपको हर ज़िले में मिलने वाली है। यहाँ पर जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होती है वो भी यहाँ पर जो है दी गई है, इनके अंतर्गत भी ज्वाइनिंग होगी जो कि आपकी यहाँ पर जो है आपकी पचास डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, इन सभी के अंतर्गत भी यहाँ पर ज्वाइनिंग रहने वाली है। इसके अलावा दोस्तों आप यहाँ पर जो है आपके लोकल में भी ज्वाइनिंग मिल सकती है। जिस प्रकार से यहाँ पर जो है तो तहसील वाली जो कोर्टें होती हैं उनकी भी यहाँ पर लिस्ट दी गई है। जिस प्रकार से आप देख सकते हैं अलीराजपुर में यहाँ पर जोबट है, कोमटा है, इसके अलावा यहाँ पर राज, इसके अलावा मुंगेली है। इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पर जो तहसील की कोर्ट होती हैं उन सभी में भी यहाँ पर आपका सेंटर दिए गए हैं। जिस प्रकार से आप यहाँ पर इंदौर में देख पा रहे होंगे, यहाँ पर हथौड़, यहाँ पर महू, यहाँ पर जो है सनबर, इस प्रकार से दोस्तों यहाँ यहाँ इंदौर की जो सिविल कोर्ट है उनके लिए भी यहाँ पर वैकेंसियाँ हैं। और ये जो टोटल ये आपकी तहसीली वाली कोर्ट है इनके लिए दोस्तों यहाँ पर टोटल एक सौ तिरपन यहाँ पर वैकेंसियाँ रखी गई है। एक सौ तिरपन यहाँ पर जो है कोर्ट है तहसील वाली, इन सभी के अंतर्गत दोस्तों vacancy रहेगी जो कि 550 पोस्ट है और अलग अलग पोस्ट है। सभी पोस्टों की जानकारी दोस्तों देखने के लिए आप हमारे इस वीडियो में बने रहें। आगे तक आप दोस्तों आपको यहाँ पर टोटल जानकारी दी जाएगी किस प्रकार की vacancy है और कौन सी पोस्ट यहाँ पर जो है रहने वाली है, किस प्रकार से आपको यहाँ पर जो है इसके लिए अप्लाई करना होगा और कब तक दोस्तों इसमें अप्लाई हो सकता है, सारी जानकारी दोस्तों इसमें देखने का प्रयास करेंगे। चलिए दोस्तों इसे शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपकी पोस्ट के साथ पेमेंट देख लेते हैं, उसके बाद दोस्तों आपके यहाँ पर योग्यताओं को देखने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे सीनियर टेक्निकल ऑफिसर की पोस्ट रहेगी जो कि आपकी तीन पोस्ट रहेगी और यहाँ पर चवालीस हज़ार यहाँ पर पेमेंट रहेगी मंथली। इसके अलावा सीनियर ऑफिसर की रहेगी टेक्निकल असिस्टेंट सत्ताईस हज़ार पाँच सौ यहाँ पर पेमेंट रहेगी, दो पोस्ट यहाँ रहेगी। सीनियर डेवलपर की पोस्ट रहेगी, तीन पोस्ट रहेगी, अड़तालीस हज़ार चार सौ पेमेंट रहेगी। डेवलपर की तीन पोस्ट होगी जिसमें कि चौवालीस हज़ार पेमेंट रहेगी। नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर की पोस्ट रहेगी जिसमें कि तीन पोस्ट होगी, पच्चीस हज़ार यहाँ पर पेमेंट रहेगी। सिस्टम ऑफिस की सात vacancy रहेगी जिसमें कि दोस्तों यहाँ पर जो है अड़तालीस हज़ार पेमेंट आपको मिलेगी। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर सिस्टम एनालिस्ट की तिरपन पोस्ट रहेगी जिसमें कि इकतीस हज़ार चार सौ साठ पेमेंट रहेगी। इसके अलावा लीगल क्वालिटी कंट्रोल सुपरवाइजर की दस पोस्ट रहेगी जिसमें कि चौबीस हज़ार दो सौ पेमेंट रहेगी। Data entry operator J J B J J B की भी यहाँ पर पोस्ट है जिसमें कि दो पोस्ट है, इसमें पंद्रह सौ पंद्रह हज़ार यहाँ पर पेमेंट रहने वाली है। ऑफिस असिस्टेंट की पोस्ट है जो कि ए जी थ्री लेवल की है और यहाँ पर दोस्तों एक पोस्ट रहेगी, पंद्रह हज़ार पेमेंट यहाँ रहेगी। Office assistant A G three level की पोस्ट रहेगी, इसमें भी दोस्तों एक सौ इकहत्तर पे पोस्ट है और यहाँ पर बीस हज़ार दोस्तों तेईस यहाँ पर पेमेंट रहेगी। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जो है हेल्पर की पोस्ट है जो कि यहाँ पर चपरासी प्यून वाली कैटेगरी की है और इसमें दोस्तों आपका जो एमपी गवर्नमेंट से कलेक्टेड रेट चलता है वो यहाँ पर दिया जाने वाला है। तो ये लगभग लगभग दस से बारह हज़ार रहेगा और इसकी भी अड़सठ पोस्ट यहाँ पर रहने वाली है। इसके बाद बात करें आपकी office IT officer, IT officer की चार पोस्ट रहेगी जिसमें कि पैंतीस हज़ार के लगभग पेमेंट रहेगी। IT officer टेक्निकल असिस्टेंट, जिसमें कि दोस्तों 217 पोस्ट रहेगी और इसमें दोस्तों यहाँ पर जो है इकतीस हज़ार चार सौ साठ पेमेंट रहने वाली है। रिटायर्ड, यहाँ पर रिटायर्ड कैंडिडेट की भी पोस्ट है, जो कैंडिडेट रिटायर्ड होते हैं उनके लिए भी यहाँ पर ये सारी पोस्ट है, जिसमें कि 10 पोस्ट यहाँ पर रिटायर्ड सेक्शन ऑफिसर की, ए जी थ्री वन से कोई रिटायर्ड हुआ था उसके लिए चौंसठ वैकेंसी है, इक्यावन ए जी थ्री सेकेंड के लिए, ए जी थ्री थर्ड के लिए सात वैकेंसी, और ये यहाँ पर जो है इनकी पेमेंट दी गई है। इनका ज़्यादा यहाँ पर काम नहीं रहेगा, इसलिए इन्हें पेमेंट कम दी जा रही है। इसके अलावा दोस्तों इसमें जो आप देखेंगे ये जो पोस्ट है इसके लिए योग्यताएं किस प्रकार से रखी गई है इनके द्वारा, वो भी यहाँ पर देखने का प्रयास करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले शुरू करते हैं सीनियर टेक्निकल ऑफिसर से। तो यहाँ पर जो है बी यदि आपने कर रखी है, बी टेक या आपने एमएससी कर रखी है, जो कि कंप्यूटर साइंस या इलेक्ट्रॉनिक्स से या आईटी से हो, इन तीनों सब्जेक्ट में से कोई से भी आपने कर रखी हो, साथ में दोस्तों आपको तीन साल का एक्सपीरियंस आपको होना चाहिए, या तो लैन पर या डीबीए पर या टेक्निकल यहाँ पर जो है सपोर्ट इन हार्डवेयर पर। तो दोस्तों आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बाकी जो सेकंड पॉइंट है वो ये है कि आपका किसी भी जगह केस नहीं होना चाहिए, आप यहाँ पर जो है आपका जो चरित्र है वो स्पष्ट होना चाहिए, जो कि आपका पुलिस वेरिफिकेशन के द्वारा यहाँ पर किया जाएगा। बाकी दोस्तों यहाँ पर सेकंड देखें, सीनियर ऑफिसर या टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्ट है, इसमें भी दोस्तों बी बी टेक या एम एस सी मांगी गई है, कंप्यूटर साइंस से या इलेक्ट्रॉनिक्स से या आई टी से, वही की वही योग्यताएं रखी गई है। इसमें दोस्तों यहाँ पर जो है एक्सपीरियंस में ईयर नहीं लिखे गए हैं कि थ्री ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए फिर, और ना ही एक्सपीरियंस की बात की गई है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है बिना एक्सपीरियंस वाले भी यहाँ पर फॉर्म फिल कर पाएंगे। और दोस्तों यहाँ पर जो है आपका चरित्र सही होना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर देखेंगे सीनियर डेवलपर की, इसमें दोस्तों B B tech M S C M C A तक यहाँ पर जो है फॉर्म फिल कर सकते हैं। B A computer science, electronics या आईटी से आपने कर रखा हो, तीन साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर मांगा गया है, जो कि आपका सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में या पीएचपी में या यहाँ पर जो है M S my S Q L में यहाँ पर जो है होना चाहिए। इसके अलावा बात करें डेवलपर की, डेवलपर के लिए एम बी बी टेक यहाँ पर एम एस सी या एम सी ए भी यहाँ पर डाल दिया गया है, और कंप्यूटर साइंस या इलेक्ट्रॉनिक्स या आई टी में यहाँ पर जो है होना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जो है आपको सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का ज्ञान आपको होना चाहिए। नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर की पोस्ट है, जिसमें कि दोस्तों आपके पास ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर या विंडो एन एन टी या यहाँ पर जो है इन पर काम करने का आपको नॉलेज होना चाहिए, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का नॉलेज होना चाहिए। साथ साथ दोस्तों आपने बी कंप्यूटर साइंस से यहाँ पर कर रखी हो, या यदि ये नहीं है तो दोस्तों आपने यहाँ पर एम सी ए कर रखा हो या M S C computer science से कर रखी हो। इसके साथ साथ दोस्तों आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर हो। यदि ये भी नहीं है तो दोस्तों आपके पास थर्ड विकल्प रखा गया है एम ई एम टेक यहाँ पर कर रखा है कंप्यूटर साइंस से, तो आप यहाँ पर जो है अप्लाई कर सकते हैं। इसमें दोस्तों एक्सपीरियंस की भी आवश्यकता नहीं है। इसके अलावा यहाँ पर सिस्टम ऑफिसर की पोस्ट है, जिसमें कि बी आपने कंप्यूटर साइंस से कर रखी है, किसी भी यूनिवर्सिटी से दो साल का एक्सपीरियंस हो पीएचपी में, तो दोस्तों आप यहाँ पर फॉर्म फिल कर पाएंगे। या आपने एमसीए कर रखा हो तो दोस्तों यहाँ पर दो साल का एक्सपीरियंस हो तो आप यहाँ पर फॉर्म फिल कर पाएंगे। इसके अलावा सिस्टम सिस्टम असिस्टेंट की पोस्ट है, जिसमें कि दोस्तों आपके पास एटलीस्ट बैचलर डिग्री होनी चाहिए कंप्यूटर साइंस में।
इसके साथ साथ दोस्तों सेकंड क्लास बैचलर डिग्री जो है होनी चाहिए आपके पास। ए लेवल का यहाँ पर जो है सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, यदि ये नहीं है तो। इसके अलावा यहाँ पर जो है लोकल पॉलिसी से आपको अप्रूव कराना होगा अपने आप को। इसके अलावा लीगल क्वालिटी कंट्रोल के लिए आपकी 25 साल मिनिमम एज होनी चाहिए। इसके साथ साथ आपके पास क्वालिफिकेशन में एलएलबी होना होना चाहिए। इसके अलावा आपको यहाँ पर जो है राइटर और इसके इसके अलावा यहाँ पर जो है एमएस ऑफिस वगैरह पे आपको काम करना आना चाहिए। इसके साथ साथ दोस्तों आप यहाँ पर गजेटेड पोस्ट है डाटा एंट्री ऑपरेटर की, जिसमें कि दोस्तों आपके पास पीजीडीसी है या डीसी है, लेकिन फर्स्ट क्लास में है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। तीन साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर रिलेवेंट फील्ड में यहाँ पर कहा गया है, तो आपको कंप्यूटर पर काम करने का यहाँ पर नॉलेज आपको होना चाहिए। जिसमें कि यहाँ पर टाइपिंग गति भी लिखी गई है, पाँच हज़ार कीवर्ड की डिप्रेशन पर हवर, और यहाँ पर जो है एम एस ऑफिस, एक्सेल और पावर पॉइंट पर आपको काम करने का अनुभव वहाँ पर होना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर अनुभव की बात नहीं की गई कि कितने साल का चाहिए, यहाँ पर तीन साल का एक्सपीरियंस की बात कर दी गई है। इसके अलावा ऑफिस असिस्टेंट की बात करें तो ऑफिस असिस्टेंट में यहाँ पर जो है कम से कम आपको बीस साल का होना चाहिए, मिनिमम आपके पास यहाँ पर जो है ऑफिस असिस्टेंट की ग्रेजुएशन होनी चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर आपके पास कंप्यूटर डिप्लोमा होना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर ऑफिस असिस्टेंट का आपको ज्ञान भी यहाँ पर होना चाहिए। इसके अलावा बात करें हेल्पर की, हेल्पर के लिए कम से कम आपकी अठारह साल एज होनी चाहिए, मिनिमम आपको दसवीं पास होना चाहिए और साथ ही साथ दोस्तों आपको यहाँ पर जो है आपका चरित्र यहाँ पर सही होना चाहिए। करेक्टर सर्टिफिकेट जो है आपका गजेटेड ऑफिसर से आपको बनवाना होगा, जो उसकी आपका चरित्र सही बताएगा। इसके अलावा बी बी टेक यहाँ पर जो है मांगा गया है आईटी ऑफिसर के लिए, इसमें कंप्यूटर साइंस, इलेक्ट्रॉनिक्स या आईटी से होना चाहिए या एमसीए कर रखा हो, तीन साल का एक्सपीरियंस भी यहाँ पर मैंडेटरी किया गया है। इसके बाद बात करें आईटी, आईटी या टेक्निकल असिस्टेंट की, जिसमें कि दोस्तों आपके पास बीसीए हो या कंप्यूटर साइंस से हो, इलेक्ट्रॉनिक्स से हो या सेकंड क्लास में बैचलर डिग्री हो जो कि आपकी कंप्यूटर साइंस में हो, तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। दो साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर भी मांगा गया है। इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पर टोटल वैकेंसियों की जानकारी थी। टोटल आपको बता दिया यहाँ पर जो है 550 वैकेंसी यहाँ पर टोटल हो जाती है लगभग लगभग आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। ये जो एक सौ इकहत्तर है, 200 है, इसके अलावा यहाँ पर चौंसठ है, तो ये टोटल आप वैकेंसी जोड़ेंगे तो लगभग लगभग यहाँ पर जो है पाँच सौ का अप्रॉक्स यहाँ पर जाती है। वैकेंसी को दोस्तों यहाँ पर आप देख सक देख सकते हैं कौन कौन सी वैकेंसियाँ किस किस जगह पर डिप्यूट की जाएगी। जिस प्रकार से senior assistant, senior technical assistant को यहाँ पर जो है मध्य प्रदेश हाई कोर्ट ग्वालियर, इंदौर या जबलपुर में यहाँ पर डिप्यूट किया जाएगा। इसके अलावा जो डिस्ट्रिक्ट है उनमें यहाँ पर सिस्टम ऑफिसर, सिस्टम असिस्टेंट, इसके अलावा लीगल असिस्टेंट, ये सारे के सारे यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में यहाँ पर रहेंगे या इनकी ब्रांच में, मतलब आपकी तहसीली में। तो इसके अलावा तहसील के लिए यहाँ पर जो 200 पोस्ट रहेगी, 203 पोस्ट जो आपकी है ये तहसीली कोर्ट के लिए है, जो कि आपकी आईटी टेक्निकल असिस्टेंट के लिए है। इस प्रकार से दोस्तों आपकी यहाँ पर टोटल पोस्ट आपको दिख रही होगी और किस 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 कोर्ट के लिए है वो भी यहाँ पर आपको दिखाई दे रही होगी। बाकी दोस्तों ये जो वैकेंसी है ये यहाँ पर जो है आपकी टेंडर के थ्रू की जा रही है। यहाँ पर दोस्तों आपकी जो वैकेंसी है इसको किसी कंपनी के द्वारा यहाँ पर पहले लिया जाएगा, उस कंपनी की यहाँ पर बिड फाइनल होगी और दोस्तों यहाँ पर जो है कंपनी का नाम यहाँ पर फाइनल होने पर आपको हमारे चैनल के द्वारा यहाँ पर बताया जाएगा। फिलहाल दोस्तों ये प्रोसेस जो है वो फाइनली जब होगी, इसकी जो आखिरी बिट होगी, जो आखिरी फाइनल एजेंसी का नाम जब तय होगा वो दोस्तों यहाँ पर बीस बारह अप्रैल के बाद ही यहाँ पर तय हो पाएगा। तो आपको यहाँ पर जो है बारह अप्रैल के बाद हमें कमेंट करके जरूर पूछिएगा कि इस कंपनी किस कौन सी आई है जिसके थ्रू यहाँ पर जो है इन सभी को यहाँ पर फिल किया जाना है। तो आप हम हमें कमेंट कीजिएगा, हम आपको यहाँ पर जानकारी निकाल कर दे देंगे यहाँ पर किस कंपनी के द्वारा ये टेंडर लिया गया है और किस कंपनी के द्वारा ये सभी जगह को यहाँ पर भरा जाएगा। बाकी दोस्तों वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में जिसमें कि और भी नई जानकारी लेकर आएंगे। धन्यवाद, जय हिंद।